Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा knitting पैटर्न। फ्रेंड्स ये डिज़ाइन देखिए, दिखने में जितना खूबसूरत है, बनाने में उतना ही आसान है। और इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल सकते हो, ladies sweater में, gents sweater में, बच्चों की sweater में। बहुत ही आसान डिज़ाइन है फ्रेंड्स, केवल छः सिलाइयों का ये डिज़ाइन है। छः सिलाइयों का डिज़ाइन है और छः के मल्टीपल पे ही ये डिज़ाइन चलता है। आप ये डिज़ाइन बनाओगे तो आपने सिक्स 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 छः के गुणा पे फंदे रखने हैं और तीन फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं। पूरी सिलाई में केवल तीन फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं, बाकी सारे फंदे छः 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 के गुणा पे होने चाहिए। ठीक है, ये देखिए इसका बैक साइड उल्टी तरफ से ये ऐसा दिखेगा। बहुत ही आसान डिज़ाइन है, आप ज़रूर अपने प्रोजेक्ट पे इस डिज़ाइन को बनाइए। बहुत ही आसान, जल्दी जल्दी से ये बन के तैयार होता है। तो चलो बनाते हैं। देखो मैंने इस पर पंद्रह फंदे डाले हैं, बारह फंदे डिज़ाइन के हैं, दो डिज़ाइन मैं आपको बना के बताऊंगी, एक दो, ठीक है, और तीन फंदे एक्स्ट्रा हैं तो टोटल ये पंद्रह फंदे हैं। तो राइट साइड से ये डिज़ाइन बनना शुरू होता है। सीधी तरफ से फर्स्ट रो देखिए कैसे बनाएंगे। शुरू के तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक, अब देखिए दो और ये तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे करके तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। ये देखिए इन्हीं छह फंदों की डिज़ाइन को, इन्हीं को ही हमने पूरी सिलाई पे रिपीट करना है। ठीक है, तीन उल्टे तीन सीधे, तीन उल्टे तीन सीधे। ये दूसरा डिज़ाइन शुरू हो गया है, एक दो और ये तीन, तीन उल्टे और तीन सीधे। दो डिज़ाइन यहाँ पे हो गए हैं। लास्ट में हमारे तीन फंदे बचेंगे, तीनों को उल्टे। ये फर्स्ट रो है। अब देखिए बैक साइड, उल्टी तरफ से दूसरी डिज़ाइन, उल्टी तरफ से दूसरी सिलाई। ध्यान से देखिएगा, जो हमने फंदे यहाँ से उल्टे बुने हैं उन्हें इस साइड से सीधा बुनेंगे। ठीक है, उस तरफ से जो उल्टे हैं उन्हें इस तरफ से सीधा बुनना है। तो देखिए तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, धागा आगे करके तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। यानी कि उल्टी तरफ से भी हमने तीन फंदे सीधे और तीन फंदे उल्टे बनाने हैं। जो फंदे उस तरफ से सीधे हैं उन्हें इस तरफ से उल्टा बनाएंगे और जो उस तरफ से उल्टे बुने गए हैं उन्हें बैक साइड से सीधा बनाएंगे।
तो ये हमारी सेकंड रो भी ओवर हो गई। ठीक है, अब देखिए third row. Third row right side, सीधी तरफ़ से तीसरी सिलाई। तीसरी सिलाई हमने फ़र्स्ट रो जैसे ही बनानी है। उल्टे के ऊपर उल्टा बनाएँगे, सीधे के ऊपर सीधा। जो फंदे उल्टे हैं उन्हें उल्टे ही बनाएँगे और जो सीधे हैं उन्हें सीधा बनाएँगे। देखिए तीन फंदे उल्टे और तीन फंदे सीधे। एक, दो, तीन। धागा आगे करके तीन फंदे उल्टे। एक, दो, तीन। धागा पीछे तीन फंदे सीधे। एक, दो, तीन। धागा आगे तीन फंदे उल्टे। एक, दो, तीन। ये देखिए, इस तरह से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फोर्थ रो बैक साइड। चौथी सिलाई उल्टी तरफ़ से देखिए कैसे बनानी है। चौथी सिलाई आप ध्यान से देखोगे उल्टी तरफ़ से। शुरू के तीन फंदे तो हम उल्टे सॉरी सीधे बुनेंगे, जो सीधे दिखाई दे रहे हैं उन्हें हमने सीधा ही बनाना है। तीन फंदे सीधे, एक, दो और तीन। धागा आगे करके। जो ये फंदे उल्टे हैं, जो हमने सीधी तरफ़ से सीधे बुने हैं, उल्टी तरफ़ से उल्टे, अब इन तीनों फंदों पे सिलाई डालनी है हमें। देखिए, एक, दो और तीन, तीनों उल्टे फंदों पे एक साथ इस तरह से सिलाई डालेंगे और एक फंदा बनाएँगे यहाँ से। इस फंदे को लूज बनाना है, ठीक है, मीडियम लूज बनाएँगे। फिर एक बार हम यहाँ पे धागा घुमा के एक फंदा और बनाएँगे। दो फंदे, तीन फंदों के हमने यहाँ पे तीन फंदे बनाने हैं। फिर एक फंदा और यहाँ से बनाएँगे। इन तीनों फंदों को हमने लूज ही बनाना है। देखिए तीन फंदों के तीन फंदे यहाँ पे बन गए। अब इन्हीं छह फंदों को हमने पूरी सिलाई पे रिपीट करना है। देखिए धागा पीछे करके तीन फंदे सीधे, एक, दो और तीन। धागा आगे करके जो ये तीन फंदे उल्टे हैं, इन तीनों फंदों पे इस तरह से सिलाई डालनी है और तीन फंदों के तीन फंदे हमने यहाँ पे बनाने। एक हमने ये बुना, एक हमने धागा घुमाया, दो फंदे हो गए। एक बार फिर से इस इन तीन फंदों पे एक फंदा और बनाना है, तो ये तीन के तीन फंदे हमने यहाँ पे बनाने हैं, ठीक है। धागा पीछे करके तीन फंदे सीधे। ये हमारी चौथी सिलाई है, फोर्थ रो में हमने ये करना है उल्टी तरफ से, ये आप ध्यान रखिएगा। देखिए फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए fifth row, fifth row right side, ध्यान से देखिएगा, इस सिलाई पे भी हमारा डिज़ाइन आएगा। तो अब देखिए शुरू के हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और दो, धागा पीछे कर देंगे। अब जो ये उल्टा फंदा है, इस फंदे को हम देखिए, ये जो ढीला जो लूज वाला फंदा है, इस फंदे को हम आगे लाएँगे और इस फंदे को पीछे ले जाएँगे, ठीक है। इसको आगे लाएँगे आगे की तरफ से और इसे इस तरह से क्रॉस करेंगे इन दोनों फंदों को अब इन दोनों फंदों को हमने सीधा बनाना है, एक और दो। ये देखिए इस तरह से धागा आगे करेंगे, जो ये बीच का फंदा था इसे हम उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए इस फंदे को हमने यहाँ लाना है और इस उल्टे फंदे को हमने बीच में ले जाना है, तो इसे हम पीछे की तरफ से आगे लाएंगे और सीधे फंदे को आगे से पीछे की तरफ करेंगे। इस तरह से इन दो फंदों को हम क्रॉस कर देंगे। इन दोनों फंदों को भी हम सीधा ही बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से ये फंदे हमारे इस तरह से बन जाते हैं। अब यहाँ पे हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर से इस फंदे को हमने यहाँ पे लाना है, तो इस फंदे को लेंगे और उल्टे फंदे को पीछे करेंगे, सीधे फंदे को आगे करेंगे, दोनों को इस तरह से क्रॉस करेंगे, दोनों फंदों को सीधा बनाएंगे। धागा आगे करके बीच वाले फंदे को उल्टा बनाएंगे और इस वाले फंदे को यहाँ लेके आना है हमने, तो पीछे से पीछे वाले फंदे को आगे लाएंगे और आगे वाले फंदे को पीछे ले जाएंगे। अब इन दोनों फंदों को हमने सीधा बनाना है। देखो इस तरह से धागा आगे करके लास्ट में दो फंदे, किनारे किनारे में दोनों साइड दो फंदे उल्टे आएंगे और बीच बीच में एक फंदा उल्टा आएगा फिफ्थ रो पे, ठीक है। अब देखिए six row, six row back side, six row हमने जैसे हम उल्टी तरफ से हर बार बुनते आ रहे थे वैसा ही बुनेंगे। तीन सीधे तीन उल्टे, तीन सीधे तीन उल्टे। देखिए तीन फंदे सीधे, धागा आगे करके तीन फंदे उल्टे, एक दो और ये तीन। फिर धागा पीछे करके तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, धागा आगे करके तीन फंदे उल्टे। बैक साइड से हमने हर बार एक जैसा ही बुनना है। लास्ट में तीन फंदे सीधे। तो ये छह सिलाइयाँ हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो गई और ये डिज़ाइन भी हमारा यहाँ पे डल चुका है। देखो फ्रेंड्स, छह सिलाइयों का डिज़ाइन कितना खूबसूरत है ना। आप ज़रूर अपने प्रोजेक्ट पे से बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको डिज़ाइन कैसा लगा। बहुत ही आसान है और जल्दी से बनके तैयार होने वाला डिज़ाइन है। तो फ्रेंड्स, तो वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए, कमेंट करिए, लाइक करिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching, bye bye.